नमस्कार, आप सबका टारगेट विद alok में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल। कैसे हैं आप लोग? आज फिर प्रैक्टिस सेट के इस सेशन के साथ मैं उपस्थित हूं। मौर्य साम्राज्य से संबंधित आज हमारा दूसरा प्रैक्टिस सेशन होगा। प्रत्येक दिन हम एक से बढ़कर एक प्रश्न आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं, ताकि जब भी सेशन हमारा होता है आप उन प्रश्नों से खूब लाभान्वित होइए। साथ ही साथ जो आपको प्रश्न पहले से आते हैं, चलिए वो तो ठीक है, जो नए प्रश्न हैं उनको आप कहीं नोट करिए, उसे अपने शॉर्ट बुक में जगह दीजिए। कोशिश तो ये करना चाहिए हम सबको कि अपने जो, अपना जो, अ, अ, नोट्स है उसको हम और कैसे रिच बनाएं, और रिच बनाने का यही सबसे बड़ा तरीका है कि उसमें जो भी नए, अ, नई जानकारी आपके सामने उपस्थित हो उसे नोट डाउन करते रहिए और उसे समझते रहिए, लर्न करते रहिए। देखिए एक दिन कैसे धीरे-धीरे उस विषय में आपकी पारंगतता बढ़ जाती है। ये सामान्य सा मुद्दा है। होली का ये मौसम है, आप सबको ढेर सारा रंग गुलाल मेरी तरफ से और ढेर सारा प्यार, शुभकामनाएं। आइए शुरू करते हैं आज का सत्र। बहुत बहुत धन्यवाद। निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय मानता है? Option A Vishnu Purana, option B Mudra Rakshasa, option C Arthashastra और ऑप्शन डी महापरिनिर्वाण सूत्र। ये चार ऑप्शन है आपके सामने, इनमें से बताना है कौन सा ऑप्शन उसे क्षत्रिय मानता है। दोस्तों अपना उत्तर जरूर दीजिए, बिना हेजिटेशन के। मैं भी इसको एक्सप्लेन कर देता हूं, आप समझ जाएंगे। आइए इसको एक्सप्लेन करते हैं ताकि आप अपने उत्तर समझ जाएं। इसका, इससे पहले कि मैं इसका उत्तर दूं, पहले इसको एक्सप्लेन करता हूं, ऑटोमेटिक आप उसका उत्तर समझ जाएंगे जो लोग नहीं जानते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति को लेकर ही इतिहासकारों में मत भिन्नता है, एक मत नहीं है। किस कुल का है इसको लेकर ब्राह्मण साहित्य, जैन साहित्य, बौद्ध साहित्य के अलग-अलग मत हैं।
चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में ब्राह्मण साहित्य का मत है कि यह शूद्र था, कुल से शूद्र था, शूद्र कुल का। वहीं जैन साहित्य इसे निम्न कुल का मानता है, शूद्र शब्द का प्रयोग नहीं करता, वो कहता है निम्न कुल का। जबकि बौद्ध साहित्य उसे क्षत्रिय मानता है। ब्राह्मण साहित्य और बौद्ध साहित्य दोनों को लेकर के ज्यादातर इतिहासकार असमंजस में हैं और ब्राह्मण साहित्य और बौद्ध साहित्य दोनों ही से अधिक ज्यादा तवज्जो, वरीयता वो देते हैं जैन साहित्य पर, उसे न्यूट्रलिटी के साथ देखने की कोशिश करते हैं। लेकिन फिर भी आपका प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि कौन सा स्रोत is it right Chandragupta Maurya को क्षत्रिय मानता है? और सही विकल्प अब तक आप लोगों को पता चल चुका होगा, वो है महापरिनिर्वाण सूत्र। महापरिनिर्वाण सूत्र चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय मानता है। It's a very very important question, is it right? चलिए अब देखिए, इसमें विष्णु पुराण धार्मिक साहित्य है, मुद्रा राक्षस में इसका वर्णन नहीं है, और अर्थशास्त्र आपको पता ही है, प्रशासनिक, इसमें भी इसका कोई जिक्र नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अशोक ने अपने किस शिलालेख में आटविक जातियों का उल्लेख किया है? इंपॉर्टेंट है। अशोक ने अपने किस शिलालेख में आटविक जातियों का उल्लेख किया है? आटविक, ऑप्शन ए पांचवां, ऑप्शन बी ग्यारहवां या ग्यारहवें, ऑप्शन सी बारहवें तथा ऑप्शन डी तेरहवें। आपको उत्तर देना है पांचवें, ग्यारहवें, बारहवें या तेरहवें से। क्वेश्चन नंबर टू बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बताइए आटविक जातियों का उल्लेख। बोलो, अपना उत्तर जरूर दीजिए आप। चलिए अपने उत्तर का मूल्यांकन करिए, जांच करें सही है कि नहीं। समझिए, सही उत्तर है अशोक ने अशोक ने अपने तेरहवें शिलालेख में आठवीं जातियों का उल्लेख किया है। थर्टींथ। ये आठवीं जातियाँ कौन हैं? कहाँ पाई जाती हैं ये? इनका अशोक ने क्यों उल्लेख किया? आठविक जातियाँ जनजातीय हैं, जो जिनका संकेंद्रण मुख्यतः छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से और महाराष्ट्र के आस, के पूर्वी हिस्सों से जोड़कर एक बृहद क्षेत्र में देखी जाती हैं। आठविक जातियाँ। अशोक ने धम्म विजय की नीति अपनाई और युद्ध की नीति त्याग कर दी, तब उसने सेना का संचालन भी रोक दिया, यद्यपि सेना भंग नहीं की। इस दौरान आटविकों ने कई बार उपद्रव करने की कोशिश की। तब अशोक ने आटविकों को चेतावनी देते हुए कहा, उनको शांति बनाए रखने के लिए, क्योंकि अशोक ने सैन्य संचालन रोका था, सेना भंग नहीं किया था। इज इट राइट उन्हीं आटविकों की चर्चा तेरहवें शिलालेख में है। बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर तीन, किस अभिलेख में अशोक ने, बहुत इंपॉर्टेंट है, धर्म विजय का उल्लेख किया है? अभी चर्चा हम कर रहे हैं धर्म विजय। अपने किस अभिलेख में अशोक ने धर्म विजय का उल्लेख किया है? सातवां स्तंभ लेख, दूसरा शिलालेख, बारहवां शिलालेख या तेरहवां शिलालेख? ऑप्शन ज़रूर दीजिए, आप ऑप्शन यही चार आपके पास हैं, उत्तर आप ज़रूर दें कि अपने किस शिलालेख में अशोक ने, बताइए, धम्म विजय का उल्लेख किया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अपने अपने विकल्प ज़रूर चुनिए, मैं इसका सही उत्तर आपको दूँगा। बताइए, धम्म विजय का उल्लेख।
अब अपने आंसर मिलाइए। दोस्तों, अपने तेरहवें शिलालेख में ही उसने धम्म विजय का, तेरहवें शिलालेख में ही धम्म विजय का भी उल्लेख करता है। ध्यान से समझिएगा, अशोक के ढेर सारे अभिलेख, शिलालेख मैं इसी क्लास में क्लियर कर दूँगा, जिसमें से पूछने की फिर से संभावनाएँ ज़्यादा हैं, ध्यान रखिए। तो अशोक ने अपने तेरहवें शिलालेख में धम्म विजय की बात भी की है। तेरहवें शिलालेख में अन्य ढेर सारी बातों की जानकारियाँ हैं, इसलिए तेरहवां शिलालेख भी अशोक का बहुत महत्वपूर्ण है। आगे ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौटिल्य के अनुसार स्थानीय, स्थानीय बहुत इंपॉर्टेंट प्रशासनिक घटक था दस गांवों का समूह, 200 गांवों का समूह, 400 गांवों का समूह या 800 गांवों का समूह। It's very very important question. बताइए, स्थानीय, कौटिल्य के अनुसार स्थानीय क्या था? बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट। बताइए स्थानीय क्या था कौटिल्य के अनुसार? यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसके बारे में बताएँ आप लोग। दस गाँव, 200 गाँव, ग्राम या 400 या 800। देखिए दोस्तों, अशोक हो या चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य हो, वहाँ से मतलब चंद्रगुप्त मौर्य से अशोक तक, खासकर यहाँ तक लगभग मौर्यों का जो प्रशासनिक डिवीजन है वो एक ही तरह रहा। इसके बाद अशोक के बाद मौर्य तेजी से पतन हुआ तो चीजें चेंज होने लगी। लेकिन कौटिल्य, लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य से अशोक तक की प्रशासनिक ढांचे में ज्यादा परिवर्तन नहीं आया। कुछ नए अधिकारियों की नियुक्ति आदि अशोक करता हुआ दिखता है। सबसे पहले संपूर्ण साम्राज्य और उसका एक प्रशासक सम्राट था। फिर साम्राज्य का विभाजन प्रांतों में किया गया था। मौर्य काल में प्रांतों में विभाजन, प्रांतों में प्रांतपति हुआ करते थे। प्रांतों का विभाजन मंडलों में हुआ था, मंडलायुक्त मंडलों में हुआ था। ध्यान समझिएगा।
मंडलों का विभाजन जिलों में था, विषय या जिला। विषयों का विभाजन स्थानीय में था, ये स्थान जो पूछ रहा है। और स्थानीय का विभाजन, सबसे निचला विभाजन ग्राम था, जिसमें प्रशासनिक इकाई तथा राजस्व संबंधी इकाई भी शामिल थी। किंतु स्थानीय और ग्राम के बीच में, स्थानीय और ग्राम के बीच में तीन अन्य इकाइयाँ भी थीं, खरवाटक, संग्राहण, द्रोणमुख, समझते रहिए। लेकिन वो जो सभी इकाइयाँ हैं, वो इकाइयाँ खासकर राजस्व एकत्रित करने तक सीमित है। एक ग्राम और ऐसे ऐसे 800 गाँव मिलकर एक स्थानीय बनते थे, 800। 800 ग्राम के क्या बनते थे? स्थानीय। और इसके नीचे तीन अन्य इकाइयाँ थी, लेकिन तीनों इकाइयाँ, ध्यान समझना, सिर्फ राजस्व वसूल करने तक सीमित थी। इसलिए सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं। अशोक का शिलालेख 12, देखिएगा शिलालेख 12 गिरनार में निम्नलिखित में से किन अधिकारियों का संदर्भ दिया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, it's a very important question. धर्म महामात्र, स्त्रयाध्यक्ष महामात्र, राजुक और प्रादेशिक। अशोक के या अशोक का शिलालेख बारहवां गिरनार शिलालेख कहते हैं। मैं निम्नलिखित में से किन अधिकारियों का संदर्भ दिया गया है? चार आपके स्टेटमेंट है, चार अधिकारियों के नाम है, पद है। धर्म महा, धर्म महामात्र होगा बेटा, धर्म महामात्र, इसको मात्र कहिए, धर्म महामात्र, ओके। इसके बाद स्त्रियाध्यक्ष महामात्र, राजुक और प्रादेशिक। ऑप्शन आपके सामने है, अपना अपना विकल्प जरूर चुनिए, अपने अपने उत्तर जरूर दीजिए, कोशिश करिए इसको उत्साह के साथ लीजिए, निसंदेह आपको बहुत लाभ होने वाला है। क्वेश्चन नंबर पांच बताइए, मुद्दा है बारहवें शिलालेख से, सिर्फ बारहवें शिलालेख से, गिरनार, सिर्फ गिरनार से, अशोक का गिरनार शिलालेख।
<clears throat> बताइए, क्लियर है? चलिए, आपका सही उत्तर होगा इसका, मैं बताता हूं, ऑप्शन ए, सिर्फ धम्म महामात्र और स्त्रियाध्यक्ष महामात्र, ये दो का संदर्भ दिया गया है अशोक के बारहवें शिलालेख, जिसे गिरनार लेख भी कहते हैं, के अंतर्गत। ठीक है, मिला लीजिए, आप अपना अपना चेक करिए कितने लोगों का सही है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। बराबर और नागार्जुन, नागार्जुनी या नागार्जुन गुफा शिलालेख की खोज किसने की थी? दो गुफा शिलालेख हैं, बराबर की तथा नागार्जुनी की, इसकी खोज किसने की थी? Option A Pandre Tiefensler, option B J H Harrington, option C Carlile ACL, option D Todd K R U. ये रिसर्च में लिखने की भाषा यहां बदल गई है, होना चाहिए ACL Carlile K R U Todd, लेकिन जब हम रिसर्च करते हैं तो इस तरह लिखा जाता है नाम। ओके, तो पांड्रे डिफेंसलर, बोलिए, J H Harrington, Carlile, ACL और टाड, बताएं आप क्या होगा सही उत्तर। अपना अपना उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर छह, अपना उत्तर मिलाइए। अगर जिन लोगों ने सही दिया हो जरूर मिला लीजिए, गलत वाले सही कर लें। जे एच हैरिंगटन, इन्होंने ही बराबर और नागार्जुन गुफा शिलालेख की खोज की थी। किसको? बराबर और नागार्जुन, ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। बराबर और <clears throat> नागार्जुनी दो गुफा शिलालेख की खोज इन्होंने ही की थी। किसने? जे एच हैरिंगटन ने की थी। कोई डाउट नहीं किसी को समझने में, ये कंफर्म है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किस अभिलेख में अशोक चार संप्रदायों संघ, ब्राह्मण, आजीवक और निगंठ का उल्लेख करता है? यह संघ का मतलब बौद्ध धर्म से है, ब्राह्मण का मतलब सनातन धर्म से है, आजीवक संप्रदाय एक अलग है, निगंठ का मतलब जैन से है।
निगंठ का मतलब जैन से। ऑप्शन ए, शिला प्रज्ञापन बारह। ऑप्शन बी, स्तंभ प्रज्ञापन सात। ऑप्शन सी, शिला प्रज्ञापन तेरह। और ऑप्शन डी, स्तंभ प्रज्ञापन एक। शिलालेख और स्तंभ लेख ही है, शब्द से मत घबराएगा, प्रज्ञापन से लेख ही है, ठीक है ना। चलिए, ऐसे सब डाल देता है तो आधा हवाई उड़ जाती है। क्या करें कि ना करें, ये किस कैसी मुश्किल है, कोई तो बता दे इसका हल हो मेरे भाई। बस यही है, ये नाम से मत घबराना। चलिए बताइए क्या आपका आंसर होगा, बोलिए। <clears throat> अपना अपना उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस अभिलेख में अशोक चार संप्रदायों संघ, ब्राह्मण, आजीवक और निगंठ, ध्यान से समझिएगा, का उल्लेख करता है? ऑप्शन चार है आपके साथ, मतलब आप क्लियर है, अर्थात बौद्ध धर्म, सनातन धर्म, आजीवक संप्रदाय और, और जैन संप्रदाय, यानी बौद्ध संप्रदाय, सनातन धर्म, आजीवक संप्रदाय और निगंठ यानी जैन संप्रदाय का उल्लेख करता है। अपने उत्तर मिला लीजिए, इसका सही उत्तर है option B. Is it right? सातवां स्तंभ लेख में वो क्या करता है, बोलिए, इसका, इसकी जानकारी या इसकी बात बताता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप इसको जरूर नोट डाउन कर लीजिए, कहीं लिख लीजिए। ओके, हमें विश्वास है कि आप नोट करेंगे और आप इसको याद कर जाएगा बेटा, ये काफी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर सेवन। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। भारत के कला व पुरातात्विक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसका निर्माण सबसे पहले हुआ है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये। कुल मिलाकर आप कला स्थापत्य से क्वेश्चन देख रहे हैं और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत के कला और पुरातत्व के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसका निर्माण सबसे पहले हुआ है? ऑप्शन ए क्या कहता है? भुवनेश्वर के में लिंगराज मंदिर। ऑप्शन बी धौली में रॉक कट हाथी। ऑप्शन सी महाबलीपुरम में रॉक कट स्मारक। और ऑप्शन डी उदयगिरी में बाराह की मूर्ति। रॉक कट से फिर मत घबराना, क्या करे कि ना करे, बिल्कुल नहीं।
रॉक मतलब पत्थर, पाषाण, कट, पाषाणों को काट कर बनाई गई मूर्ति। बस बताइए, या कोई भी चीज पाषाण काट के रॉक कट कहते हैं। अपना उत्तर दीजिए, मुझे लगता है कि आप जरूर सही उत्तर देंगे। बोलिए। काफी इंपॉर्टेंट है, है विश्वास है कि आप लोग सही उत्तर देंगे। बताएँ। क्वेश्चन नंबर एट बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, ध्यान रहे, बहुत ही इंपॉर्टेंट। ये जितना भी आप देख रहे हैं ना, इनमें सबसे प्राचीन क्या है वैसे देख सकते हैं, समझ समझ सकते हैं। धौली में अशोक का स्तंभ है, धौली स्तंभ, उसमें ऊपर पत्थरों को तराश कर क्या बना? हाथी बना। तो दोस्त, आज से लगभग साढ़े बाईस सौ साल पहले का ये चिन्ह है, ये है आपका एग्जाम्पल, साढ़े बाईस सौ साल पहले धौली में रॉक कट। समझ में आया? अब महाबलीपुरम में रॉक कट, उदयगिरी में बाराह की मूर्ति या भुवनेश्वर में लिंगराज। समझते रहिएगा, सब सब सातवीं सदी से सातवीं सदी से बारहवीं सदी के बीच के स्थापत्य हैं, बहुत बाद के। सबसे पुराना धौली में रॉक कट हाथी। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़िए। विशाख दत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु क्या है? यह विषय वस्तु है क्या क्या? आपके पास चार ऑप्शन है, देखिए। प्राचीन हिंदू कथाओं में वर्णित देवताओं और दानवों के बीच एक संघर्ष। मतलब हमने देखा कि प्राचीन हिंदू कथानकों में देव दानव संघर्ष अक्सर दिखाया जाता है, तो क्या मुद्रा राक्षस में वही बताया गया है? पहला ऑप्शन। ऑप्शन दूसरा, एक आर्य राजकुमार और एक जनजातीय स्त्री की प्रेम कथा। हमारे साहित्य का एक विषय प्रेम कथा भी है और प्रेम कथा होनी भी चाहिए क्योंकि जीवन का अभिन्न हिस्सा है।
ऑप्शन सी, दो आर्य जनजातियों के बीच सत्ता संघर्ष की कहानी। आपने अक्सर देखा होगा, ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल में सत्ता संघर्ष के लिए आर्य अनार्य संघर्ष और आर्य आर्य संघर्ष होते रहे, तो कहीं वो तो नहीं है, यहाँ तो आर्यों के बारे में पूछ रहा है। और ऑप्शन डी, चंद्रगुप्त मौर्य के समय के, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में दरबार की साजिशें, सास बहू की साजिशें जैसा। कौन सा है इसमें? अपने मन से सोच के बताइए। साजिशें है या प्रेम की कथा है या सत्ता का संघर्ष है या सबसे पहला जो देव दानव संघर्ष है, है क्या? संक्षेप में पढ़ सकते हैं। देव दानव संघर्ष, प्रेम कथा, सत्ता का संघर्ष या षड्यंत्र चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार का। अपने उत्तर जरूर दीजिए, आप लोग जरूर उत्तर दें। बोलिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, उत्तर दीजिए सब लोग। क्वेश्चन नंबर नाइन, आइए देखिए अब इसका सही उत्तर क्या होगा, समझिए। सबसे पहले वो सब लोग याद करें मौर्यकालीन इतिहास जानने के स्रोत। इसीलिए कहते हैं, हमने जब मौर्य काल आपको पढ़ाया होगा क्लास में, तो मौर्यकालीन इतिहास जानने के स्रोत की चर्चा किए थे, ऐसे ही नहीं किए थे। आपके सिलेबस में ऐसे ही नहीं है कि भारतीय इतिहास जानने के स्रोत। भाई छोटी छोटी बुनियादी बातों को तो जानना ही पड़ेगा, है ना। मौर्यकालीन इतिहास जानने का स्रोत है मुद्रा राक्षस, और जिसमें बताई गई है कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय दरबार में साजिशें कैसी चलती थी। बहुत अच्छा चित्रण। विशाख दत्त की एक बहुत ही महत्वपूर्ण कृति है जिससे प्राचीन भारतीय इतिहास, खासकर मौर्यकालीन इतिहास, समाज आदि की हमें स्पष्ट जानकारी मिलती है। कोई डाउट तो नहीं किसी को समझने में इतनी बात? कंफर्म है? आप लोग में से किस दे, देखिए नौ में से कितना सही हुआ।
इसको समझिएगा, काउंट करिए। अगर आप सामान्य तौर पर subject wise subject wise paper solve कर रहे हैं, जैसे कि प्रैक्टिस सेशन चल रहा है अपना, हर सब्जेक्ट का अलग अलग अगर दोस्तों आप 80 percent to 90 percent accuracy maintain कर रहे हैं, सारे विषयों में 80 percent to 90 percent accuracy maintain कर रहे हैं ईमानदारी से, एक आध प्रश्नों पर मत जाइएगा कि अच्छा पिछले वाले में एक क्वेश्चन सर ने सम, वो समिति के सदस्य या समिति संख्या थोड़ी सी मिस्टेक हो गई तो नहीं नहीं ऐसे क्वेश्चन पे नहीं जाना। एक आध क्वेश्चन मान लीजिए गलत हो सकता है, डजंट मैटर, लेकिन 80 से 90 परसेंट यदि आप एक्यूरेसी मेंटेन किए हैं, ये आप ईमानदारी से खुद अपना मूल्यांकन खुद कर सकते हैं। कर रहे हैं आप लोग? रोज रोज के दिन प्रैक्टिस करके देखिए, अभी से आपके एग्जामिनेशन तक जितने प्रैक्टिस सेट हो रहे हैं उसमें देखिए एक्यूरेसी मेंटेन करिए। अगर आपकी 80 टू 90 परसेंट एक्यूरेसी हर सब्जेक्ट में जा रही है, then you are doing very fine work, then you are going towards right direction, बहुत सही दिशा में जा रहे हैं। और आप केवल फाइट में ही नहीं है, आप मेंस लिखेंगे, हर विषय में होना चाहिए 80 टू 90 परसेंट एक्यूरेसी। लेकिन यदि आपका 70 टू 80 परसेंट एक्यूरेसी बन रही है, यानी 10 में से 7-8 सवाल सही होते हैं, तो थोड़ी और मेहनत की जरूरत है। 10 में से 8-9 सवाल सही हो, ठीक है, यू आर गोइंग गुड. अगर कोई छात्र 5-6 सवाल सही कर रहा है तो इसका मतलब है उसे बहुत मेहनत करने की जरूरत है, और वो बहुत मेहनत कोई दूसरे तरीका नहीं है, मैक्सिमम रिवीजन, मैक्सिमम बार अपने वीडियोस को देखें, मैक्सिमम बार पीडीएफ को पढ़ें, मैक्सिमम बार प्रैक्टिस सेट को देख लें जरूरत पड़े तो, मैक्सिमम बार क्लास का लेक्चर देखिए जो सेक्शन कमजोर हो, और मेंटेन करिए दोस्त 80 टू 90 परसेंट एक्यूरेसी। देखिए क्यों नहीं होगा, तब तब गारंटी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, निम्नलिखित में से कौन से प्राचीन भारतीय दस्तावेज हैं? ये तो भारतीय दस्तावेज कौन से जो देश में संकट के समय उपयोग किए जाने के लिए खाद्यान्न को संरक्षित करने से करने के सबसे पहले शाही फरमान थे। कहने का मतलब कौन है? प्राचीन भारत में कुछ ऐसे दस्तावेज हैं जो यह निर्देश देते हैं, एक फरमान आदेश देते हैं कि भाई देखो ध्यान से, देश में जब संकट पड़े तो उस समय उपयोग किए जाने के लिए खाद्यान्न को संरक्षित रखो। साथ ही साथ उसमें ये देखो करने के लिए सबसे पहले शाही फरमान इसमें से कौन है? ऑप्शन ए सोहगौरा का ताम्र पत्र लेख, अशोक का रुम्मिनदेई स्तंभ लेख, प्रयाग प्रशस्ति या चंद्रगुप्त का मेहरौली या महरौली स्तंभ, या चंद्र का मेहरौली स्तंभ अभिलेख। अब ध्यान से समझिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उस अभिलेख में यह भी लिखा है कि चंद्र नामक शासक द्वारा अकाल पीड़ितों के लिए अन्न वितरण किए जाने का प्रबंध। कितने महत्वपूर्ण बात है। उस अभिलेख से यह पता चलता है कि भारत में पीडीएस था, पीडीएस था, पीडीएस था। आज ही नहीं, public distributing system, public distributing system का सबसे पहला हमें प्रमाण, हमें संकेत तार्किक विन्यास के आधार पर दिखाई देता है हड़प्पा सभ्यता में कि संभवतः हड़प्पा सभ्यता में, हड़प्पा सभ्यता में ध्यान दीजिएगा, पीडीएस सिस्टम रहा हो, पीडीएस रहा हो, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूटिंग सिस्टम रहा हो। चलिए वहाँ तो हम तार्किक विन्यास के आधार पर बात करते हैं, युक्तियुक्त निष्कर्ष निकाल सकते हैं क्योंकि ढेर सारे अन्नागार वगैरह मिले हैं, लेकिन यहाँ तो स्पष्ट रूप से लिखे, ध्यान दीजिए, दस्तावेज है, भारतीय दस्तावेज, जो संकट के समय उपयोग किए जाने वाले खाद्यान्न को संरक्षित रखने का सबसे पहली बार फरमान जारी किया गया। आपका उत्तर आ चुका होगा। चलिए आपके उत्तर अपना उत्तर मिलान करें। ध्यान समझिए, ये चार है सोहगौरा ताम्र जो काफी इंपॉर्टेंट है, आप जान ही रहे हैं, और आपके क्वेश्चन नंबर 10 का जो सही उत्तर है वो यही है, इसलिए सोहगौरा ताम्र पत्र। अब देखिए ध्यान से, सोहगौरा ताम्रपत्र के साथ सोहगौरा कहां है पहले ही जान लीजिए, ये गोरखपुर में है। गोरखपुर आपके सीएम योगी आदित्यनाथ का क्षेत्र, हमारे सीएम योगी आदित्यनाथ का क्षेत्र, इज इट राइट? गोरखपुर में है सोहगौरा। गोरखपुर में एक गाँव है कौड़ी राम के पास, उस वहीं पर है सोहगौरा, समझते रहिएगा। और इसके अलावा मतलब अपने उत्तर प्रदेश में है भाई ये, इसके अलावा एक दूसरा अभिलेख मिलता है उसी चंद्र राजा का, जो महास्थान में है। कहां है? महास्थान। ये महास्थान कहां है? बांग्लादेश में। यह है आज के बांग्लादेश में। कहां पे? बांग्लादेश। ध्यान समझिएगा, इन दोनों ही स्थान पर सेम बातें लिखी हैं कि चंद्र नामक शासक द्वारा अकाल पीड़ितों के लिए अन्य अन्न या खाद्यान्न, इज इट राइट, वितरण हेतु प्रबंध। अब इसका मतलब समझिए, यहां चंद्र का समीकरण मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य से लगाया गया है, जबकि यहां मेहरौली का जो चंद्र है इसका संबंध गुप्त शासक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य से लगाया गया है। इज इट राइट? ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझिए, ओके, और इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मान चलिएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 11, निम्नलिखित में से अशोक के किस अभिलेख में कलिंग का युद्ध उल्लिखित है? निम्नलिखित में से अशोक के किस अभिलेख में कलिंग का युद्ध उल्लिखित है? साफ साफ, मतलब इतना अभी आपको पिछले क्लास में भी मैंने कुछ स्तंभ में क्या वर्णित है याद आ रहा है ना, पिछले क्लास, पिछले कल के जो प्रैक्टिस सेट की बात, ओके, मैंने पिछला हिस्ट्री जो मैंने मौर्यों का प्रथम सेट कराया था, वहां से भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बातें हैं। यहां भी देखिए, कलिंग युद्ध का वर्णन, स्तंभ अभिलेख छह, प्रस्तर अभिलेख तेरह, शिलालेख जिसको बोलते हैं शिलालेख, ओके, प्रस्तर अभिलेख ग्यारह और स्तंभ अभिलेख एक। बताइए किसमें है? ग्यारह नंबर प्रश्न का उत्तर बताइए, काफी इंपॉर्टेंट है। मैंने पिछले क्लास में भी जब उत्तर दे रहा था तो कहा कि इस अभिलेख, इस आ, अब इसमें, इस अभिलेख में यानी कि उस स्तंभ लेख में ढेर सारी अन्य इंफॉर्मेशन भी है, तो उसके आधार पर भी शायद आप समझ सकते हैं। आइए देखते हैं आप में से कौन समझा कौन नहीं समझा, समझना बहुत जरूरी है। बताइए। चलिए आपका जवाब आ चुका होगा, अपना जवाब दीजिए और मिलाइए अब अपने जवाब को। याद करिए पिछले क्लास में हमने यहां से क्वेश्चन आप पढ़ा था, पढ़ा था ना, तो सही उत्तर है प्रस्तर अभिलेख तेरह। इसलिए इसको मैं बार बार बोलता हूं कि इसको याद कर लेना दोस्त, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर जगह अवेलेबल है। ओके, अपने पीडीएफ से पढ़ लीजिए, पीडीएफ से पढ़िए, बार बार कहता हूं ये सिर्फ और सिर्फ पढ़ने की चीज है।
और एक, दो, तीन बार अगर आप केवल पढ़ लेंगे ना तो कंठस्थ नहीं होगा, लेकिन फिर भी आप अंदाज से मार देंगे। ये ऐसी चीज़ें होती हैं, अशोक के स्तंभ वगैरह पढ़ना ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको आप हफ़्ते में एक बार, दो बार ऐसे सिलसिले नज़र से पाँच मिनट, दस मिनट देख लिया, बस खत्म। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह बताएँ। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। पहला कथन क्या है? मौर्य काल के दौरान दास प्रथा अस्तित्व में नहीं थी। दूसरा, मौर्यों के काल में विस्तृत प्रशासनिक ढांचा था। तीसरा, आमतौर पर शाही राजकुमार की नियुक्ति वायसराय के रूप में होती थी। चौथा, विभिन्न पदों, इज इट राइट, विभिन्न पदों के लिए अधिकारियों की योग्यता जांचने के लिए कुछ नियत परीक्षाएँ ली जाती थी। अब बताइए इसमें से सही विकल्प कौन-कौन से होंगे, चुनिए। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए समझिए दो और तीन, ऑप्शन बी एक दो और तीन, ऑप्शन सी उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। बताइए। क्वेश्चन नंबर बारह बहुत इंपॉर्टेंट, क्या होना चाहिए? अब यहाँ पर मैं एक चेंज कर रहा हूँ विकल्प में, ध्यान समझिए आप लोग, विकल्प में मैं एक परिवर्तन करने जा रहा हूं, उसको अच्छे से पकड़ लीजिए। विकल्प में परिवर्तन, थोड़ा सा विकल्प में परिवर्तन कर रहा हूं, दो तीन और चार, विकल्प में मैंने परिवर्तन किया दो तीन और चार, ये ध्यान दीजिए। ऑप्शन ए को बना दिया दो तीन और चार, ये आपके पास विकल्प है, उसके हिसाब से बताइए क्या सही होगा।
बताइए, इसमें से सही उत्तर क्या होगा? देखिए, इसमें एक मिस्टेक हो गया था सिर्फ़ ऑप्शन में। आइए सही उत्तर देखते हैं। सही इसमें उत्तर क्या होगा समझिए। मौर्य काल के दौरान दास प्रथा अस्तित्व में नहीं थी। ऐसी बात कौन करता है? मेगस्थनीज करता है। अगर प्रश्न में यह होता मेगस्थनीज के अनुसार नहीं थी, जैसा कि पिछले क्लास में एक स्टेटमेंट आया था, तो अगर मेगस्थनीज के अनुसार नहीं थी कहा जाता तब तो सही हो जाता, लेकिन यहाँ मेगस्थनीज का नाम ही नहीं है, इसलिए क्या मारेंगे, ये पहला स्टेटमेंट गलत है। यानी मौर्य काल के दौरान दास प्रथा अस्तित्व में नहीं थी, ये क्वेश्चन गलत है। और हमें चुनना क्या है? हमें सही चुनना है। ये तो गलत हो गया। अब ये ध्यान दीजिए, मौर्यों के काल में विस्तृत प्रशासनिक ढांचा थी। जी हाँ, ये सही है। अर्थशास्त्र में कौटिल्य साफ़ साफ़ कहता है कि एक विस्तृत प्रशासनिक ढांचा ही राज्य के लिए उपयुक्त होता है। और मौर्यों में भी हमने देखा 18 शुरू में अध्यक्ष, 26 के आसपास तीर्थ, ढेर सारे अन्य अधिकारी, बहुत बड़े मंत्रिमंडल, प्रशासनिक ढांचे की व्यवस्था मौर्य प्रशासन में साफ-साफ दिखाई देता है। ये ध्यान रखिए। तीसरा स्टेटमेंट, आमतौर पर राजकुमार की नियुक्ति वायसराय के रूप में होती थी, सही है। प्रांतों में जो प्रांतपति होते थे प्रायः वह पद राजकुमारों को ही दिया जाता था। आपको पता है, पहले मौर्यों के चार प्रांत थे, अशोक के समय ये पाँच प्रांत हो गए। उत्तरापथ, दक्षिणापथ, अवंती, मगध और कलिंग। ये आप अंदाजा लगाइए, अराकोयान योमा से हिंदू कुश पर्वत के बीच में दक्षिणी कर्नाटक तक, कश्मीर से, हिमालय की तराई से, तलहटी से, इतने बड़े क्षेत्र में विस्तृत मौर्य साम्राज्य में सिर्फ़ पहले चार और बाद में कलिंग विजय पाँच ही राज्य, ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला, दक्षिणापथ की राजधानी सुवर्णगिरी, अवंत की राजधानी उज्जैनी।
मगध की राजधानी प्राची से प्राची बोलते थे, प्राची, मगध, पाटलिपुत्र, मतलब जिसको मैंने मगध राज्य कहा, वह पाटली, वह प्राच्य, प्राची बोलते थे उसको, प्राच्य, उसका पाटलिपुत्र ही है। और जब कलिंग जीत लिया गया तो उसकी राजधानी तोशली। तो इसलिए यह सही है तीसरा स्टेटमेंट। विभिन्न पदों के लिए अधिकारियों की योग्यता जांचने के लिए कुछ नियत परीक्षाएँ ली जाती थी, बिल्कुल सही है। एक उपधा परीक्षण, एक योग्यता परीक्षण से अधिकारियों को गुजरना पड़ता था और जो अधिकारी इस योग्यता परीक्षण में सफल हो जाते थे उन्हें ही एंट्री दी जाती थी। ये बहुत अच्छी व्यवस्था मौर्य काल में देखने को मिलती है, इसलिए आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, दो और तीन तथा चार, यानी दो तीन चार हम कह सकते हैं सही उत्तर है। नीचे के तीनों स्टेटमेंट सही है। आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर तेरह, बहुत इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है। निम्नलिखित का मिलान करें। धम्म महामात्र, जिला स्तरीय अधिकारी उसके सामने है, अक्ष पटला, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्ष पटाला, राजुक और युक्ता, तो दूसरी तरफ क्या है, जिला स्तरीय अधिकारी, धम्म का विशेष काडर या धर्म प्रचारक अधिकारी, ऑडिट व रिकॉर्ड ऑफ ऑफिस या ऑफिस से जुड़ा हुआ, और क्लर्क। ये जानबूझ के ऐसे शब्द आजकल जो सामान्य प्रयोग में आते हैं ऐसे शब्द दिए गए हैं, तो इसके आधार पे आप चुनकर बताइए कि कौन सा अधिकारी का किससे संबंध है। क्वेश्चन नंबर तेरह एक महत्वपूर्ण प्रश्न भी है, इसी के माध्यम से आपको कई चीजों का ज्ञान भी हो जाना चाहिए और यहाँ ऐसे प्रश्न तो पूछते ही रहते हैं। बताइए, अपने जवाब दिए सब लोग। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह, बोलिए, सब लोग उत्तर दीजिए अपना अपना, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर तेरह। उत्तर लेकिन जरूर देने की कोशिश करिए, आप अपना उत्तर जरूर देने की कोशिश करिए। बताइए क्या उत्तर होगा? धम्म महामात्र को किससे मिलाएँगे? बोलिए।
चलिए ध्यान दीजिए, साम साफ़ साफ़ ए को किससे मिला देंगे? ए को बी से मिला देंगे। देख लिया, बी का क्या हो गया? वन। तो देखिए सीधा सीधा हो गया, बी का वन, इसको मिलाने में थोड़ी सी दिक्कत क्या है? बी का वन, यहाँ आंसर अपोजिट दिया गया, इसलिए दिक्कत आपको आएगी। तो ऐसे मिलाइए, बी का वन, देखिए बी कहाँ है और बी का वन किसमें है? बी का वन इसे, इसी आधार पे निकल गया ना आंसर सही, निकल गया ना बी का वन। देखिए सिंपल, ये भी एलिमिनेशन प्रोसेस। अब देखिए इसी इसी आधार पे अब क्या पूछ रहा है, ए बी का वन आप निकला, यहां इधर से देखिए, अच्छा पटाल। अब देखिए अब इस इसका संबंध किससे हो जाएगा, इसी आधार पे भी आप चाहे तो निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं नहीं निकाल सकते बोलिए। देखिए दो है, इसे सीधे जुड़ा है, अक्ष पटाला ऑडिट व रिकॉर्ड से जुड़ा हुआ है, तो दो का सीधे सीधे देखिए सी हो गया। अब यहां पर देखिए तीन का एक, राजू क्या है, जिला स्तरीय अधिकारी है और साफ साफ युक्ता एक क्लर्क है, यहां चला है। इसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट बनाइए, सब लोग इसे याद कर जाइए। हालांकि बहुत सिंपल है, अक्ष पटाला, इसका लेखा जोखा ही काम है, ऑडिट काम है। बस राजू और युक्ता बाद में दो अधिकारी बने थे अशोक के समय। राजू जिला स्तरीय अधिकारी है और युक्ता जो है क्लर्क है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे समझिए। और यहां से क्वेश्चन सिंगल सिंगल भी पूछता है। ये अपने आप में चार क्वेश्चन है। ये जो दे दिया है ना विकल्प, ये वाला पहले और ये वाला बाद में, इससे बच्चे कंफ्यूजन में पड़ जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कर विचार करें और गलत विकल्प को चिन्हित करें। पहला, चाणक्य ने इंडिका और अर्थशास्त्र लिखी। दूसरा, मौर्यों के पास विशाल पैदल सेना थी और सभी वर्णों से लोगों की नियुक्ति सेना में की जाती थी। तीसरा, करों का भुगतान केवल नकद के रूप में किया जाता था। और चौथा, वेतन का भुगतान वस्तु के रूप में किया जाता था। अब देखिए चार आपके विकल्प है, चार आपके स्टेटमेंट हैं, कथन, और अब आपके सामने विकल्प है उपरोक्त सभी, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी दो और तीन, ऑप्शन सी उपरोक्त में से कोई नहीं, तथा ऑप्शन डी एक, तीन और चार। अपना अपना जवाब जरूर दीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदहवें प्रश्न का जवाब सब लोग दें, बताइए। क्वेश्चन नंबर चौदह, जवाब जरूर देने की कोशिश करिए।
बताइए। यहाँ ध्यान दीजिए, इसमें से गलत विकल्प, ये भी कई बार क्या होता है कि गलत विकल्प को चुन, चिन्हित करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार यही नहीं होता है तो गलत सही में कंफ्यूजन हो जाता है किसी को पढ़ने में, तो गलतियाँ हो जाती हैं। आइए इसका सही उत्तर देखते हैं। पहला तो आप सब जान रहे हैं गलत है, क्योंकि पिछले बार भी हो चुका है कि चाणक्य ने इंडिका और अर्थशास्त्र नहीं लिखी, सिर्फ अर्थशास्त्र लिखा। दोनों पुस्तक एक साथ दे तो इसका मतलब दोनों पूछ रहा है, तब गलत हो जाएगा। सिर्फ क्या लिखा उन्होंने? अर्थशास्त्र लिखा। दूस-, दूसरा, मौर्यों के पास विशाल पैदल सेना थी और सभी वर्णों से लोगों की नियुक्ति सेना में की जाती थी, बिल्कुल सही है। कौटिल्य शूद्रों को भी आर्य मानता है, पहले तो यह ध्यान दीजिए, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आजकल जो राजनीति लोग करते हैं उनके लिए एक तमाचा भी है। पहले तो वो आर्य मानता और कहता है कि ये गुलाम आर्य दास भी, आर्य को भी दास नहीं बनाया जा सकता, उसकी अपनी सोच है, सही है। अब लिखा है करों का भुगतान नगद के रूप में किया जाता है। ये अगर ये शब्द हटा दे, केवल हटा दिया जाए तब तो सही हो जाएगा, लेकिन केवल में गलत हो जाएगा। मौर्य काल में बड़े अधिकारियों को प्रायः पण के रूप में उन्हें नगद वेतन दिया जाता है, ये सत्य है। केवल समझ, देखियो ध्यान से समझिए, यह करों का भुगतान, कर अधिकारी वेतन देना अलग है, कर यहां टैक्स से बात है, टैक्सेशन। केवल नगद में नहीं था, आप जिन्स भी दे सकते थे, वस्तु मतलब अन्न भी दे सकते थे और नगद दे सकते थे, कर। दूसरा, वेतन का भुगतान वस्तु के रूप में किया जाता था, गलत, वेतन का भुगतान नगद किया जाता था, यह भी गलत हो गया। तो देखो वेतन नगद होगा और कर वस्तु तथा नगद दोनों रूपों में, इसलिए सभी स्टेटमेंट में से सिर्फ एक स्टेटमेंट सही है और तीन गलत हैं। एक, पहला, तीसरा और चौथा गलत है, इसलिए option D will be the right answer. देख लिया आप लोगों ने, अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं।
निम्नलिखित का मिलान करें, बहुत इंपॉर्टेंट है और सरल भी। बिंदुसार, अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, चाणक्य, सबके अपने अपने उपनाम हैं, अन्य नाम हैं। ग्रीक लेखकों द्वारा उन्हें अलग तरीके से अलग नाम दिया जाता है, अभिलेखों में अलग नाम दिया जाता है। तो बताइए सुमेलित करके कि कौन सा नाम किसको दिया जाना चाहिए। यहां भी वही चीज किया है, पहले ये दे दिया, बाद में आपको उधर दिया। तो सोच समझकर अपना जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सब लोग जवाब दीजिए, महत्वपूर्ण है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, और जल्दी जवाब दें इसका। क्या उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का? चलिए मैं आपको उत्तर देता हूं, इसका सही जवाब ऐसे मिला लीजिए। सबसे आसान आपको कौन लग रहा है? चाणक्य, विष्णुगुप्त, पता ही है सबसे आसान अगर लग रहा। और दूसरा आसान क्या लग रहा है? अशोक, देवानाम प्रियदर्शी। कंफर्म? कोई एक ले लीजिए दोनों में से जो आपको कोई मालूम था, यानी इसका मतलब बी का दो होगा तो कंफर्म हो गया। अब बी का दो या तो इसमें और अन्यथा कहीं है ही नहीं है, देखिए। और डी का चार यहां भी है, यहां भी है। अगर डी का चार दोनों जगह है तो भी एक दोनों खारिज हो जाते हैं। केवल एक अगर बी का वन भी मालूम होता तो आपको मिल जाता, ये दोनों मिल गए। Is it right? अब देखिए बिंदुसार को अमित्र, ध्यान दीजिए अमित्र घट भी बोलते हैं, तथा चंद्रगुप्त मौर्य को सैंड्रोकोटस भी कहा जाता है। इसको कई नाम से जाना जाता है। इस हिसाब से option A is right answer. चलिए कितना लोगों का सही था मिलाइए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प को चिन्हित करें। ऑप्शन ए, मतलब पहले तो हम कथन एक, पहला कथन, अशोक के अभिलेख केवल पाली और प्राकृत में ही लिखे हुए हैं। दूसरा, गिरनार अभिलेख चंद्रगुप्त के शासनकाल के एक प्रांतीय गवर्नर पुष्यमित्र शुंग से संबंधित है, गिरनार अभिलेख। तीसरा, रुम्मिनदेई अभिलेख अशोक की लुम्बिनी यात्रा का उल्लेख करता है। और चौथा, निगाली सागर अभिलेख स्तूपों के विस्तार का उल्लेख करता है। बताइए कौन सा सही होगा, सही चुनना है। ऑप्शन ए उपरोक्त सभी, ऑप्शन बी एक तीन और चार, ऑप्शन सी तीन और चार, ऑप्शन डी एक दो और तीन। बताइए, बहुत बढ़िया प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कॉन्सेप्चुअल भी है, फैक्चुअल भी है। बताइए क्वेश्चन नंबर सोलह, क्या आपको लग रहा है? बताइए। अपने अपने उत्तर ज़रूर दीजिए। चलिए हम इसको उत्तर देते हैं और मिलाइए कितने लोगों का सही है। अशोक के अभिलेख केवल पाली और प्राकृत में नहीं है, खरोष्टी आर्मिक लिपि में भी है, ध्यान दीजिए। गिरनार अभिलेख चंद्रगुप्त के शासन के एक प्रांतीय गवर्नर पुष्यमित्र शुंग, गलत। पुष्यमित्र शुंग शुंग वंश का संस्थापक था। चंद्रगुप्त के समय पुष्यमित्र शुंग था ही नहीं। इसी पुष्यमित्र शुंग ने मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या कर शासन प्राप्त किया था और शुंग वंश की स्थापना की थी, तो गलत हो गया दोनों। रुम्मिनदेई अभिलेख अशोक के लुम्बिनी यात्रा का वर्णन करता है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. साथ ही साथ ये निगली सागर अभिलेख स्तूपों के विस्तार का उल्लेख करता है, ये भी सही है। तो इस हिसाब से आपका उत्तर क्या सही हुआ? ऑप्शन सी तीन और चार सही हुआ। इस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह देखिए, निम्नलिखित मौर्य शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, इनमें से कौन कौन से बौद्ध शासक, मौर्य शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी थे? चंद्रगुप्त, अशोक, बिंदुसार, दशरथ। सही उत्तर चुनिए। बहुत आसान क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन गलत हो रहा है तो इसका मतलब कि ठीक नहीं चल रहा है। दोस्त अपने हिसाब से चुनकर बताइए कि इसमें से कौन से शासक, ध्यान से समझिए, मौर्य शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं, बताएँ। बहुत सिंपल उत्तर है, आपको बताना है अपना उत्तर। ऑप्शन ए, यहां पर आ, पांच ऑप्शन दे दिया है, लेकिन कोई बात नहीं, इन पांचों में से आप बताइए, कोई मैटर नहीं करता। बताइए क्या सही उत्तर होगा, अपने उत्तर सही दीजिए। एक और दो, दो और तीन, तीन और चार, दो एवं तीन, एक और तीन, बताइए। हो गया। चलिए अब मिलाइए, अपने उत्तर मिलाइए। देखिए दोस्त, चंद्रगुप्त मौर्य क्या था? अंत में जैन धर्म का अनुयायी बना। कौन? जैन धर्म।
कुछ लोग कहते हैं बिंदुसार ने भी बाद में जैनिज्म अपना लिया था, सनातनी ये भी था। <coughs> इस हिसाब से आपका ऑप्शन सीधा क्या, अशोक और दशरथ, दो और चार, option D is right answer. आगे बढ़िए, <clears throat> ये एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। निम्नलिखित में से किस स्रोत में अशोक के राज्यकाल में तृतीय बौद्ध समिति, बल्कि समिति नहीं संगति होगा बेटा, होने का उल्लेख मिलता है? किस स्रोत में अशोक के राज्यकाल में तृतीय बौद्ध समिति या बल संगति होगा, समिति नहीं, संगीति या संगति होने का उल्लेख मिलता है? अशोक के अभिलेख, दीपवंश, महावंश और दिव्यावदान। बताइए इसमें से ऑप्शन नीचे है ए बी सी डी, उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, अठारह का उत्तर दीजिए, किसमें मिलता है? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका उत्तर सब लोग दीजिए, बताइए किसका मिलता है, बोलिए। चलिए सही आंसर है ऑप्शन सी, दिव्यावदान और महावंश से मिलता है। ठीक है, ठीक है, ये सही आंसर है सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से किस दक्षिण राज्य, दक्षिणी राज्य का उल्लेख अशोक के अभिलेख में नहीं है? बताइए, अशोक के अभिलेख में निम्नलिखित में से किस दक्षिणी राज्य का उल्लेख नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइए। सब लोग अपना अपना जो है, चोल, पांड्य, सातीय पुत्र और सातवाहन बोले। चोल, पांड्य, सातीय पुत्र और सातवाहन नहीं है। दोस्तों, चोल, पांड्य, सातीय पुत्र का उल्लेख मिलता है। ये संगमकालीन राज्य हैं। कौन से समय के? ये संगमकालीन राज्य हैं, ध्यान दीजिएगा, संगमकालीन राज्य, इनका उल्लेख मिलता है पड़ोसी राज्य के रूप में। किंतु सातवाहन जो है ये मौर्योत्तर काल का राज्य है। किसका?
मौर्योत्तर, ध्यान दीजिएगा, ये मौर्योत्तर कालीन राज्य है, दक्कन का राज्य है, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, आज का उत्तरी कर्नाटक में स्थित। तो इसलिए आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option D. Okay, option D मतलब ध्यान समझिए, दक्षिण में निम्नलिखित में से किस दक्षिण राज्य का उल्लेख अशोक के अभिलेख में नहीं है? अशोक के अभिलेख में सातवाहन का उल्लेख नहीं है। अगला क्वेश्चन, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन था? ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, बताइए। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? पहला वैशाली, दूसरा नालंदा, तीसरा तक्षशिला, चौथा उज्जैनी या उज्जैन। बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट, बोलिए, कोई डाउट तो नहीं किसी को? बताइए, क्लियर है कॉन्सेप्ट? सबको याद आ गया? अरे भाई, कौटिल्य कहां पढ़ा था? चंद्रगुप्त मौर्य कहां पढ़ा था? Option C is right answer. अर्थात मौर्य काल में ध्यान से समझिए, शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण केंद्र यही है। ओके, तो दोस्तों इन प्रश्नों से आप दो चार होइए, इस पर खूब वर्क करिए। जितना ज्यादा मेहनत करेंगे ना, उतना ही ये फैमिलियर होते जाएंगे आप इन प्रश्नों से, और आपके एक एक नंबर बढ़ते जाएंगे। मैं फिर से कह रहा हूं, रिवीजन आपको परफेक्शन की तरफ ले जाता है, और जो रिवीजन से भागते हैं उसको प्रॉब्लम होती है। रिवीजन से मत भागिए, नंबर ऑफ क्वेश्चन मत देखिए, नंबर ऑफ क्वालिटी देखिए, और उसके माध्यम से कितनी इंफॉर्मेशन और कितनी सूचनाएं मिली। ठीक है, रंगो गुलाल के साथ फिर से एक बार आप सबको होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सबको डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल का बहुत बहुत नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू।